आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है VIDHANSABHA SAMEEKSHA आलेख श्री रमेश ठाकुर वाचन स्वर दीपा सिंह। राज्य विधानसभा में आज विपक्षी सदस्यों के साथ ही सत्ता पक्ष के सदस्यों द्वारा प्रश्नकाल और ध्यानाकर्षण सूचनाओं पर चर्चा के दौरान पूछे गए सवालों को लेकर संबंधित विभागों के मंत्रियों को भारी आरोप प्रत्यारोपों का सामना करना पड़ा। सदन का संचालन कर रहे विधानसभा अध्यक्ष गिरीश गौतम ने भी सदस्यों के प्रश्नों का समर्थन करते हुए समाधान कारक जवाब दिए जाने का मंत्रियों को निर्देश दिया। प्रश्नकाल में बालाघाट जिले में स्व सहायता समूहों को उनके पारिश्रमिक का भुगतान नहीं होने से संबंधित पहला ही प्रश्न कांग्रेस की सुश्री हिना लिखीराम कांवरे का था। उनका कहना था कि स्व सहायता समूह आंगनबाड़ी केन्द्रों को पोषण आहार उपलब्ध कराते हैं। तकनीकी कारणों से उनके बिलों का भुगतान पिछले पांच छह माह से नहीं हुआ है। संबंधित विभाग के मंत्री लाखन सिंह कुशवाहा ने जैसे ही अपने जवाब में ये कहा कि भुगतान प्रक्रिया में बदलाव होने से कुछ विलंब हुआ है, लेकिन जल्दी ही सभी का भुगतान कर दिया जाएगा। ये सुनते ही सुश्री कांवरे ने भुगतान की प्रक्रिया पर सवाल खड़ा करते हुए आरोप लगाया कि विभागीय स्तर पर रिश्वत दिए बिना बिलों का भुगतान नहीं हो रहा है। उनका कहना था कि इसके प्रमाण उनके पास हैं। उनका कहना था कि यह स्थिति बालाघाट ही नहीं, पूरे प्रदेश में है। शोर शराबे के बीच सरकार की ओर से उन्हें आश्वस्त किया गया कि उनके द्वारा उठाए गए मुद्दे का परीक्षण किया जाएगा। कोई दोषी पाया जाएगा तो उनके खिलाफ कार्रवाई भी होगी। अगला प्रश्न सत्ता पक्ष की श्रीमती नीना वर्मा का था। उनका कहना था कि विधायक निधि से कराए जाने वाले कार्यों के भुगतान की प्रक्रिया में बदलाव किया जाना चाहिए। उनके इस पूरक प्रश्न का सत्ता पक्ष के अन्य सदस्यों के साथ ही विपक्ष के अनेक सदस्यों ने भी समर्थन किया। उनका भी कहना था कि विधायक निधि से होने वाले कार्यों की राशि का तकनीकी कारणों से लैप्स हो जाती है, जबकि लोकसभा सदस्यों की निधि का पैसा अगले साल की राशि में समायोजित हो जाता है। ये व्यवस्था विधायक निधि के लिए भी लागू होनी चाहिए। भारी शोर शराबे के बीच विधानसभा अध्यक्ष के सुझाव पर वित्त मंत्री जगदीश देवड़ा ने सदन के सदस्यों की समिति गठित कर समस्या के समाधान का आश्वासन दिया। सत्ता पक्ष की ही श्रीमती कृष्णा गौर ने खाद्य विभाग से संबंधित अपने लिखित प्रश्न के जवाब में सरकार की ओर से आए जवाब का ये कहते हुए विरोध किया कि सच्चाई इसके विपरीत है। उन्होंने कहा कि खाद्य वस्तुओं में मिलावट करने वाले व्यापारियों के संस्थानों से सैंपल तो ले लिए जाते हैं, लेकिन सालों बाद भी प्रकरण न्यायालय में प्रस्तुत नहीं हो पाते। लोक स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री प्रभुराम चौधरी ने माना है कि इस तरह की समस्या है। उन्होंने कहा कि सैंपल का परीक्षण जल्द से जल्द हो, इसके लिए ग्वालियर, जबलपुर सहित कुल तीन नई परीक्षण प्रयोगशालाओं की स्थापना की जा रही है। जबलपुर जिले के न्यू लाइफ मल्टी स्पेशलिटी अस्पताल में अग्नि दुर्घटना से संबंधित कांग्रेस के विनय सक्सेना के सवाल पर सदन में भारी हंगामा हुआ। उनका कहना था कि जबलपुर ही नहीं पूरे प्रदेश में नियमों की अवहेलना कर चिकित्सालयों को अनुमति दी जा रही है। इस कारण चिकित्सालयों में दुर्घटनाएं हो रही हैं। उनका ये भी कहना था कि इस दुर्घटना के लिए जिम्मेदार लोगों को बहाल कर दिया गया है। इस पर लोक स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री प्रभुराम चौधरी ने उन्हें आश्वस्त किया कि इस मामले की जांच कराएंगे।
सदन में आज नियम शिथिल कर चार ध्यानाकर्षण सूचनाओं पर चर्चा कराई गई। कांग्रेस के पीसी शर्मा, पांचूलाल प्रजापति, संजय यादव और शरदेन्दु तिवारी की इन ध्यानाकर्षण सूचनाओं पर भी सदन में भारी हंगामा हुआ। भोजन अवकाश के बाद सदन में राज्य सरकार की ओर से द्वितीय अनुपूरक बजट सदन में प्रस्तुत किया गया। इसी के साथ मध्यप्रदेश नगर पालिका संशोधन विधेयक के साथ ही भू राजस्व संहिता, निजी विश्वविद्यालय, श्रम विधि संशोधन और मध्यप्रदेश कर्मचारी चयन मंडल संशोधन विधेयक सदन में प्रस्तुत किया गया। इन विधेयकों पर सदन में आज ही चर्चा कराई गई। VIDHANSABHA SAMEEKSHA समाप्त हुई।